हिंदुस्तान के आसमान पर एक बार फिर दिखेगी लड़ाकू विमानों की जोर आजमाइश। भारत और America के लड़ाकू विमान जब एक साथ गर्जना भरेंगे तो चीन और पाकिस्तान के पसीने छूट जाएंगे। एक तरफ होंगे America के F पंद्रह स्ट्राइक ईगल फाइटर जेट विमान, तो दूसरी तरफ होंगे भारत के सुखोई तीस एम के आई। ये मौका बेहद खास है। चार साल के अंतराल के बाद पश्चिम बंगाल के Kalaikunda एयरबेस पर भारत और America की वायुसेनाओं का दोस्ताना अभ्यास कोप इंडिया आज से शुरू हो रहा है। बारह दिनों तक लगातार बंगाल की खाड़ी के इर्द गिर्द इन विमानों की गड़गड़ाहट होगी तो चीन की नींद उड़ना लाजमी है। इस अभ्यास में America के एफ पंद्रह लड़ाकू विमानों की भागीदारी इसलिए भी खास मानी जा रही है कि भविष्य में ये फाइटर प्लेन भारतीय वायुसेना की पसंद बन सकते हैं। माना जा रहा है कि भारत की ओर से फाइटर विमानों के सौदे के लिए एफ पंद्रह लड़ाकू विमानों की भी दावेदारी पेश की जा सकती है। जानकारी के मुताबिक इस बार कोप इंडिया अभ्यास में भारत की ओर से सुखोई के अलावा I L अठहत्तर मिड एयर रिफ्यूल, रफाल और तेजस विमानों को भी शामिल किया जा सकता है। हिंदुस्तान की सरजमी पर भारत और America की वायुसेना का ये पांचवा खास अभ्यास है। कोप इंडिया की शुरुआत 2004 में ग्वालियर के टेकनपुर एयरफोर्स स्टेशन में आयोजित एक लड़ाकू प्रशिक्षण अभ्यास के रूप में हुई। इसके बाद 2005 में पश्चिम बंगाल के Kalaikunda एयरफोर्स स्टेशन पर इस अभ्यास का अगला संस्करण आयोजित हुआ। 2009 में तीसरी बार दोनों देशों की वायुसेनाओं ने यह अभ्यास किया। इसके बाद 2019 में Kalaikunda और पानागढ़ के अर्जन सिंह वायु स्टेशन पर यह अभ्यास हुआ, जिसे कोप इंडिया 2018 का नाम दिया गया। इस अभ्यास को लेकर JS Mann exercise director Cope India 2018 ने ये बयान देकर के बताया था, इसके मूल रूप से तीन से चार उद्देश्य हैं। पहला तो ये कि इसके जरिए हम एक दूसरे की हवाई ताकत के सामरिक इस्तेमाल को समझते हैं। दूसरा उद्देश्य भविष्य में आपस में मिलकर संचालन करना। तीसरा उद्देश्य बेहतरीन तौर तरीकों को जानना और आत्मसात करना। साथ ही ये भी उद्देश्य है कि आपस में विचारों का आदान प्रदान हो और भविष्य में जरूरत पड़े तो मिलकर किसी भी संकट का सामना करने में आसानी हो। कोप इंडिया 2018 में भारत की ओर से सुखोई 30 एमकेआई के अलावा जैगुआर, मिराज 2000, सी एक सौ तीस जे और A W A C S aircraft और America की ओर से एफ पंद्रह सी डी और सी एक सौ तीस विमान शामिल हुए थे।
अब एक बार फिर से Kalaikunda में हो रहे कोप इंडिया अभ्यास में दोनों देशों की वायु सेनाएं एक दूसरे के साथ तालमेल और सहयोग की नई इबारत लिखेंगी, तो साथ ही साथ इनके लिए आपसी अनुभव साझा करने का भी ये शानदार मौका है। वैसे भारतीय और अमेरिकी वायु सेनाएं हाल के दिनों में संयुक्त अरब अमीरात और ब्रिटेन में हुए बहुराष्ट्रीय युद्ध अभ्यासों में शामिल हो चुकी है, लेकिन चीन से चल रही तनातनी के बीच बंगाल में होने वाले कोप इंडिया अभ्यास के मायने कुछ खास हैं, क्योंकि जापान भी ऑब्जर्वर के तौर पर इसमें शामिल होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.